सो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं बसंत एग्रोटेक इंडिया लिमिटेड के बारे में। जानेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स के बारे में, कंपनी के वर्किंग सेगमेंट्स के बारे में, कंपनी के लास्ट क्वार्टर के रिजल्ट्स किस प्रकार के आए हैं और आने वाले टाइम पे हम किस प्रकार के टारगेट्स इस कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं। कंपनी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, तो बिना टाइम वेस्ट करे चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देन सबसे पहले मैं बता देना चाहूँगा, कंपनी बेसिकली तीन डिवीजन्स में काम करती है। पहला है सीड डिवीजन्स, मतलब सीड्स की मैन्युफैक्चरिंग करती है। इसके अलावा फर्टिलाइजर्स कंपनी बनाती है और इसके अलावा विंड टर्बो जनरेशन के यूनिट्स भी कंपनी ने प्लांट कर रखे हैं, तो उसमें भी कंपनी काफ़ी एक्टिवली काम करती है। तो ये तीनों ही मेनली कंपनी के सर्विसेज है जो कि कंपनी प्रोवाइड करती है। देन, देन बात करते हैं कंपनी के रेवेन्यू के बारे में। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं रेवेन्यू के बेसिस पे कंपनी ने काफ़ी अच्छी तरीके से अपने आप को ग्रो किया है। बात करते हैं नेट इनकम में, तो यहाँ पे इनकी ग्रोथ थोड़ी सी कम थी, बट स्टिल इसे इस साल काफ़ी अच्छी तरीके से कंपनी बीट कर रही है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो की, तो उसे भी कंपनी ने काफ़ी अच्छे तरीके से मेंटेन रखा है, जो कि आने वाले टाइम पे इनके फ्यूचर ऑपरेशंस में बेशक काम आने वाला है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के होल्डिंग्स के बारे में, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं ऑलमोस्ट 53% होल्डिंग यहाँ पे आपको देखने को मिल रही है प्रमोटर्स की। म्यूचुअल फंड की 0.02% की है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल्स और फॉरेन इन्वेस्टर्स ने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करी है। रेस्ट आपको यहाँ पे रिटेलर्स की होल्डिंग देखने को मिल रही है, जो कि है 46% की। इसके अलावा अगर हम बात करते हैं कंपनी के कुछ की इंपॉर्टेंट रेशियोज के बारे में, तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कंपनी का मार्केट कैपिटलाइजेशन है लगभग 179 करोड़ का, कंपनी का पी रेशियो है 9 का और पीबी रेशियो है 1 का, जो, जो कि as compare to penny stock ये नॉर्मल है। बात करते हैं डिविडेंड की, तो कंपनी डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है, 0.04% की कंपनी का डिविडेंड यील्ड है। बात करते हैं डेप्ट की, तो लगभग 38 करोड़ का कंपनी के ऊपर डेप्ट है। इसके इक्वल में बात करें कैश इक्विवेलेंट की, तो मात्र 82 लैक्स का कंपनी का कैश इक्विवेलेंट है। हाँ, डेप्ट थोड़ा ज़्यादा है, बट इनका जो एनुअल इनकम आता है उसके मुकाबले डेप्ट कम है, तो आप इसे डेप्ट फ्री कंसिडर कर सकते हैं। बात करते हैं सेल्स ग्रोथ की, तो यहाँ पे आपको 12% का सेल्स ग्रोथ देखने को मिल रहा है, 11% का प्रॉफिट ग्रोथ देखने को मिल रहा है, जो कि डिसेंट है। इसके अलावा अगर हम बात करें कंपनी के आर ओ ई और आर ओ सी के, तो ये लगभग 6 से 7% के बीच में देखने को मिल रहा है। आप इसे कह सकते हैं कि थोड़ा सा बिलो एवरेज है, क्योंकि अगर हम कंपेयर करें इस कंपनी के या इस इंडस्ट्री को, तो यहाँ पे आर ओ सी और आर ओ ई लगभग 13 से 15 के बीच में देखा जाता है। सो उस हिसाब से थोड़ा सा बिलो एवरेज है, बट आई होप आने वाले टाइम पे इसे कंपनी इंप्रूव करेगी, क्योंकि कंपनी एक स्मॉल कैप कंपनी है, तो आपको इसमें रिस्क भी ध्यान देना होगा। और इसको देखते हुए अगर हम बात करें टारगेट्स के ऊपर, तो अभी के टाइम पे आप जैसे कि देख पा रहे हैं, जहाँ नवंबर दिसंबर पे 10 और 12 पे ट्रेड कर रही थी, आज के टाइम पे आप जैसे कि देख पा रहे हो 19 पे ट्रेड कर रही है और इसने अपना ऑल टाइम हाई बनाया था लगभग 29 का। तो अगर आप कंपेयर करें नवंबर से लेकर अप्रैल के बीच में, तो इन्होंने लगभग 150% का रिटर्न दिया है और अभी के टाइम पे अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 30% के डाउन पे चल रही है। तो अगर आप इसे बाय करना चाहें तो आप बाय कर सकते हैं, अगर आपको ये स्टॉक मिलता है समवेयर अराउंड 15 टू 13 के बीच में। TARGET जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा 25 का TARGET 1 एंड 30 का TARGET 2। टाइम ड्यूरेशन जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा 1.5 टू 2 इयर्स के बीच का। मुझे आप बताइएगा कि आपकी क्या राय है इस कंपनी को लेके। आई होप आपको वीडियो और वीडियो की इन्फॉर्मेशन दोनों पसंद आई होगी। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय इन्वेस्टमेंट को देने के लिए, तो मेरी ये 1 लाख से 1 करोड़ के स्टॉक ने मात्र एक साल में कैसे बनाया और आप भी ऐसा स्टॉक कैसे पा सकते हैं, ये सारी चीज़ें आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगी। तो आप इस वीडियो को तब तक देख सकते हैं। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।